अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा व तालिबात। प्यारे बच्चों, आज हमने नहम जमात की नज़्म हमने कार खरीदी शुरू की है। आइए देखते हैं इनके अशार। चारों तरफ से बंद है बंद संदूक की तरह, चलने से पहले उछले है बंदूक की तरह। लेती है लंबी सांस भी मतकूक की तरह, चलती है वो सड़क पर माशूक की तरह। अड़ जाए तो कदम ना उठाए बराए सैर, चल जाए तो रुके ना वो दीवार के बगैर। पहले बंद में शायर कहना चाहते हैं कि चारों तरफ से बंद है संदूक की तरह, मतलब शायर की जो कार है वो चारों तरफ से बिल्कुल संदूक की तरह बंद है और चलने से पहले उछले है बंदूक की तरह, मतलब जब भी उनकी कार चलती है तो चलते चलते अटक रुकती है, अटकती है, बंदूक की तरह होती है। लेती है लंबी सांस भी मतकूक की तरह, मतकूक मतलब जिनको दक की बीमारी हो, जिसको सांस लेने में तकलीफ़ हो, मतलब चल लेती है लंबी सांस भी मतकूक की तरह, चलती है वो सड़क पर माशूक की तरह, मतलब जब सड़क पर जो चलती है उनकी कार तो इस तरह चलती है जिस तरह से एक माशूक चलता है। माशूक से मुराद, माशूक के मुराद चलने से मुराद मतलब इटला कर चलती है, है ना। अड़ जाए तो कदम ना उठाए बराए सैर, मतलब जब वो चलने का नाम नहीं लेती है तो चाहे कितनी भी कोशिशें कर लो, चाहे कितनी भी तदाबीर कर लो, वो चलती नहीं है। और चल जाए तो रुके ना वह दीवार के बगैर, और जब वो चलना शुरू करती है तो चाहे कितनी भी ब्रेक लगा लो, किसी भी तरह से उसको रोकने की कोशिश करो, वो बगैर दीवार के सहारे के नहीं रुकती है, मतलब वो डायरेक्ट दीवार को टक्कर मार लेती है।
फटकार ऐसी कार के सागल ख़याल पर, रोता है फूट फूट के माज़ी भी हाल पर। शायर कहते हैं कि ऐसी नाकारा कार के ख़याल पर भी लानत है। और माज़ी का वो लम्हा जब कार ख़रीदी थी, उस लम्हे को याद कर कर फूट फूट कर रो कर अब क्या फ़ायदा। कहने पड़े कसीदे कई जिसकी चाल पर, कछुआ है चढ़ाई पर हिरनी है ढाल पर। शायर तंज़ी अंदाज में कहते हैं कि मैंने इस कार के चाल पर कई कसीदे कहे, क्योंकि ये कार चढ़ाई के मुकाम पर कछुए की तरह रेंग रेंग कर चलती है और ढलान पर हिरनी की तरह चौकड़ियाँ भरते हुए तेज़ी से चलने लगती है। अक्सर मेरे घटाने पे स्पीड बढ़ गई, अड़कर सड़क से चाट के ठेले पर चढ़ गई। शायर इस शेर में कहना चाहते हैं कि मज़ीद सितम ये है कि जब शायर ने स्पीड कम करना चाही तो कार खुद ब खुद स्पीड बढ़ाकर आगे तेज़ी से बढ़ने लगी और कार सड़क के किनारे लगे चाट के ठेले पर चढ़ गई। इससे ज़्यादा सितम की और क्या बात हो सकती है। ये जिस तरह मेरे जी को जलाए है, आगे को मैं चलाऊँ वो पीछे को जाए है।
मुर्गी की तरह धूल परों से उड़ाए है, सौ बार दिन में जेल के रास्ते दिखाए हैं। है कार किसके पास जो इतनी कदीम हो, आए जो बाप सामने बेटा यतीम हो। इस तीसरे बंद में शायर कहते हैं कि मेरी कार की हरकतों से लोग हंसते हैं और मेरा जी जलता है। शायर कार को आगे की जानिब बढ़ाते हैं तो वो पीछे की जानिब चलती है और जिस तरह मुर्गी अपने परों से धूल उड़ाती है, ये कार भी इसी तरह रास्ते से धूल उड़ाती है और बार बार हादसात होते हैं, लोगों का नुकसानात होता है और ट्रैफिक पुलिस ने भी कई मर्तबा कार के ज़रिए कवानीन की धज्जियाँ उड़ाने पर शायर को जेल में बंद कर दिया। शायर कहते हैं कि इतनी पुरानी और शिकस्ता कार शायद किसी के पास नहीं होंगी। उसके पुर्जे ढीले हैं, ब्रेक फेल है। खुदा न खास्ता अगर कोई बाप इसके सामने आ जाए तो उसका बेटा तो यतीम ही हो जाए। मोटर खरीदने से बड़ा नाम हो गया, कहते हैं लोग आपको आराम हो गया। उनको खबर नहीं मुझे सरशाम हो गया, घर जिसकी देखभाल में नीलाम हो गया। लिल्लाह मेरी जान अजीज़ी बचाइए, ग्राहक कोई मिले तो मुझे भी बताइए। इस बंद में शायर कहते हैं कि लोगों का मानना है कि इस मोटर कार खरीदने से शायर का वक़ार मर्तबा बढ़ गया है और वो मशहूर हो गए और उन्हें बहुत आराम हो गया, लेकिन लोगों को खबर नहीं कि इस कार की वजह से वो कैसी कैसी ज़हनी व जिस्मानी परेशानियों से गुज़रे हैं और उनकी हालत सरसाम के उस मरीज़ के जैसी हो गई जिसके दिमाग में वर्म आ जाए और तेज़ बुखार हो और वो कुछ भी बकने लगे। बिल्कुल इसी तरह शायर की हालत हो गई है। और कार की मरम्मत में शायर का घर नीलाम होने की नौबत में आ आ गया है। आखिर में शायर सागर ख़यामी गुजारिश कर रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते इस कार का कोई ग्राहक खरीदार हो तो बताइए और मेरी जान बचाकर मुझे इस मुसीबत से निजात दिलाइए।